Hello students, welcome to P. तो बच्चों आपका क्लास का टाइम हो चुका है शाम के सात बजे। देखिए क्वेश्चन नंबर आठवां है आपका, एक्सरसाइज 2.5 चल रहा है, टू पॉइंट फाइव चल रहा है class9th का। तो बच्चों एक बात मैं आपको यहाँ पर क्लियर कर दूं, जो बच्चे जल्दी से जल्दी पूरा कोर्स करना चाहते हैं बस सात बजे वाली बैच वो देख सकते हैं, या फिर आप डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से क्लिक करके प्लेलिस्ट में चले जाएं जिसमें आपका इस समय नौ नंबर चैप्टर चल रहा है। आपने देखा होगा, कुछ बच्चों ने नहीं देखा तो आप जाके देख लेना, ठीक है। शाम वाली क्लास ही एक प्रकार से रिवीजन हो रही है जिससे ये पीछे है। तो चलो क्वेश्चन है स्क्रीन पर, निम्नलिखित के गुणनखंड ज्ञात कीजिए। स्क्रीन पे आपको दिख रहा है प्रश्न, इसमें पांच पार्ट हैं। पहला मैंने यहाँ पर लिखा है, आप ऊपर देख सकते हो, बहुत आसान है, आपको इसमें आइडेंटिटी यूज करना है, A cube plus B cube plus three A B वाला। हाँ चलो कर लेते हैं, सिंपल सा है। देखिए एट ए क्यूब को हम लिख सकते हैं बेटा टू ए का क्यूब, बोलो लिख सकते हैं कि नहीं। बी का क्यूब को हम लिख सकते हैं बी का क्यूब प्लस, ध्यान देना अगर हमें ए और बी पता है तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर ये छोटा सा आप फार्मूला देख लीजिए, फिर मैं उसके बाद आगे बात करूंगा। ए का क्यूब प्लस बी का cube plus three A B, A plus B equal A plus B का होल क्यूब। आपको नहीं दिख रहा होगा तो मैं दिखा देता हूँ, क्वेश्चन हट गया स्क्रीन से। देखो ये फार्मूला होता ना भैया, होता ना बाबू, चाहे हम इसको पहले लिखें इसको बाद में लिखें, बात तो एक ही हुई, बिना एक है। समझो इधर साइड में अब कैसे, देखिए हमें ए का मान मिल गया, बी का मान मिल गया, अब हम इसी फार्मूला में ये सारे मान रख देंगे, ठीक है। ए का क्यूब धन बी का क्यूब हो गया है और प्लस थ्री ए बी होता है तो प्लस मैंने लगा दिया थ्री ए, ए का मान क्या है बताओ, का मान क्या है भाई, ए का मान टू ए है ना, इसे कंपेयर करोगे। बी, बी का मान क्या है, इसे कंपेयर करेंगे ना इसकी, बी का मान बी है और into A plus B, A का मान टू ए का मान बी, ठीक है, हो गया। आ, ये चीज़ क्या करना, लिख सकते हैं कि नहीं, तो लिख सकते हैं कि नहीं? आ, कुछ लोग कंफ्यूजन में होंगे, उन्हें मैं क्लियर कर देता हूँ, डोंट वरी। इसके बराबर हम इसको लिख सकते हैं टू ए प्लस बी का होल क्यूब, तो ये आपका आंसर भी हो सकता है यहीं पर। कुछ लोग सोच रहे होंगे ऐसे कैसे, ऐसे कैसे, तो मैं बता देता हूँ। देखो इधर साइड में समझ लो आप थोड़ा सा, ये आंसर आ गया आपका, लेकिन इसमें थोड़ा सा आप और भी तरीका समझ लीजिए। आंसर तो हो गया फिलहाल। हाँ वो सर्वसमिका यहाँ पे लिखना जरूरी नहीं कि आप बीच में लिखो, लिखो या ना लिखो, कोई मतलब नहीं है ज़्यादा, ठीक है।
समझिए, इसको जो तीन बार है हम ऐसे भी लिख सकते हैं, यहीं लिख दें two A plus B, two A plus B और टू ए प्लस बी, ये आंसर हो गया। गुणनखंड करने को कह रहा था, वैसे ये ज़्यादा सटीक माना जाएगा, ये सही। कुछ लोग कहेंगे इसको क्या ऐसे कर रहे हैं, मैं आपको समझा देता हूँ आपकी समझ के लिए, बाकी आप ऐसे करो या ना करो। देखो टू ए का जब क्यूब करोगे बेटा तो ये आठ ए का क्यूब आ जाएगा, बी का क्यूब तो ठीक है, तीन का दो में गुणा करोगे छः और ए बी यानी कि ये सिक्स ए बी आ जाएगा। कहोगे भैया भैया यहाँ दोबारा ए है ना, कोई दिक्कत नहीं है, देखो अभी आ जाएगा। कुल मिला के हम इसको जब हल करें, इसको जब हल करें तो ऊपर वाला आ जाए, यही टारगेट है। तो अगर हम हल करें तो ये आ जाए तब सही है, क्योंकि हमने इसे तोड़ा है। तो आठ A cube plus B cube plus छः दूना बारह, ए और ए, ए का स्क्वायर बी, इधर बी नहीं है इसलिए बी हो गया। सिक्स ए बी का बी में गुणा करोगे बेटा तो सिक्स ए बी का स्क्वायर हो जाएगा। अगर आप ध्यान से देखो तो ये जो नीचे वाली लाइन लिखी है, मेन क्वेश्चन वही है ना, यानी ये क्या आंसर सही है, आप एक लाइन में से हल कर सकते हो, ठीक है। आपके क्या विचार हैं इस क्लास के बारे में, कमेंट करके बताना, ठीक है। इसका दूसरा पार्ट देख लो, दिखा दूं दूसरा पार्ट, चलो देखो भाई, दिखा दूसरा दिखाओ स्क्रीन पे देखो, दूसरा क्या माइनस में है, माइनस में है, देख लो। क्वेश्चन समझिए क्या कहता है सेकंड पार्ट में, ध्यान देना थोड़ा सा। कह रहा है इसमें सेम टू सेम सब कुछ वही है, सिर्फ इसमें माइनस है फार्मूला बस। अगर आप ध्यान दो तो ये दोनों माइनस हो गया, बाकी प्लस था पहले वाले में। आप देखो स्क्रीन पे ना, बाकी वही क्वेश्चन है। क्वेश्चन हटाओ, चलो देखो भाई, हटाओ हटाओ हटाओ। देखो ये सर्वसमिका है आपका, बोलते हैं ए माइनस बी का होल क्यूब, सबको पता है। जब इसको हम ओपन करते हैं बच्चा तो ये ऐसे बन सकता है, आप देख लो, थोड़ा और एक लाइन बढ़ा देता हूँ। ए का क्यूब माइनस बी का क्यूब माइनस, जब थ्री ए बी का मल्टीपल ए में होता है तो ये थ्री ए का स्क्वायर बी हो जाता है, और माइनस थ्री ए बी का गुणा जब बी में होगा बेटा तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा थ्री ए बी का स्क्वायर। आनंद कैसे प्लस हो गया, यही तो बता रहा हूँ ना यार, देखो ध्यान से, ये माइनस माइनस का मल्टीपल प्लस हो गया इसलिए, ठीक है। सभी बच्चे कमेंट कर रहे हैं, मैं सबका कमेंट देख रहा हूँ, लेकिन बातचीत नहीं, सिर्फ पढ़ाई करना। आपका कोई डाउट होगा इस क्लास के ख़त्म होने के बाद कमेंट करोगे, बताया जाएगा। बाद में जब तक क्लास चली तब तक कुछ नहीं बताएंगे, बाद में करोगे लिंक मिल जाएगा उसका संबंध, ठीक है। चलो अब देखो बेटा, ये सर्वसमिका तैयार है इसको यूज करने के लिए। तो अब हम क्या करेंगे, आठ ए क्यूब को लिख सकते हैं टू ए क्यूब लिख सकते हैं, बी क्यूब को बी क्यूब लिख देंगे, यानी हमें ए और बी का मान मिल गया। समझना, इसको इसी में ओपन कर देना बस।
माइनस की जगह माइनस थ्री ए का स्क्वायर, ए का स्क्वायर का मतलब ये टू ए का स्क्वायर, ठीक है, समझना, ए का स्क्वायर इंटू बी, बी का मतलब बी, फिर प्लस है तो प्लस थ्री इंटू ए, ए का मान टू ए, बी का स्क्वायर मतलब बी का स्क्वायर, क्योंकि बी का मान तो बी ही है, कंपेयर कर लो मेन इक्वेशन से, ये बी का मान बी है भाई, इन दोनों को कंपेयर करते हैं, ए की जगह पे टू ए है, बी की जगह पे बी है, बाकी और सारे मान रख देते हैं, इनसे कोई मतलब नहीं है। आ, ये इतना हो गया, मैंने रख दिया, कहाँ तक, कहाँ तक रखा भाई, ये रख दिया, ये रख दिया, सब हो गया, ठीक है। अब अगर एक चीज़ आप ध्यान दो यहाँ पर, इसको हम ओपन करें जो हमने फैक्टर किया है, तो ये ऊपर वाला मेन क्वेश्चन आ जाना चाहिए। देखो टू ए का क्यूब करेंगे तो आठ ए का क्यूब आ जाएगा, बी का क्यूब करेंगे बेटा तो क्या हो जाएगा, का क्यूब आ जाएगा, थ्री टू जा सिक्स ए स्क्वायर बी, यानी जब हम इसको पूरा का पूरा गुणा करेंगे, आ, ध्यान देना यहाँ पर कुछ गड़बड़ भी हो रहा है का, सूत्र में होता है ना, हाँ ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे आप समझो बारह ए बी स्क्वायर आना चाहिए ना, क्या यहाँ पे कहीं बारह आएगा क्या, आप जरा देखो आएगा, बताऊँ कैसे आएगा, देखो समझो, ये टू ए का स्क्वायर है ना, बाहर स्क्वायर लगा, इसको खोलोगे तो चार ए स्क्वायर हो जाएगा, समझ रहे हो ना। जब चार ए स्क्वायर को तीन में गुणा करोगे तो बारह ए स्क्वायर भी हो जाएगा, यानी ये हम लिख सकते हैं, एक प्रकार से आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ, बाकी फाइनल में तो आंसर आ गया है टू ए माइनस बी का क्यूब, ये आपका आंसर हो गया। नीचे आप लिख लोगे एक लाइन और, कि वो क्यूब में है इसलिए इसे आप तीन जगह लिखोगे, ऐसे आप तीन जगह लिखोगे, ये फाइनल आंसर है, ये फाइनल आंसर है। मैं समझाने के लिए बता रहा हूँ, इनका जब गुणा करोगे बेटा तो ये हो जाएगा बारह ए स्क्वायर बी, यानी इतना आ जाएगा। इसका गुणा करोगे तीन दूना छः ए बी स्क्वायर, यानी ये देखो इतना आ जा रहा है। मतलब ये पूरा जब हम एक बार हल करेंगे तो फिर से वो मेन क्वेश्चन मिल जाएगा, फाइनल आंसर ये हो गया। आपको इतना ही करना जितना मैंने किया स्क्रीन पर। अब फर्स्ट वाले में मैंने इक्वेशन नहीं लिखा था ये मेन आइडेंटिटी, दूसरे में मैंने लिख के दिखा दिया जिससे आपका क्लियर हो जाए। तो बच्चों आपको ये क्लास कैसे लगा कमेंट करके जरूर बताना। डिस्क्रिप्शन में आपको इंपॉर्टेंट लिंक दी गई अगली क्लास की, उसे देख लेना। आगे देखो ऊपर स्क्रीन पे लिंक आ रही होगी थंबनेल, उस पर क्लिक कर दो, प्लेलिस्ट में चले जाओ कि आप अगला भी देख पाओ, ठीक है। कुछ भी डाउट बचा तो कमेंट करके बताइए। चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, शाम सात बजे से देखते रहिए। सोलह नवंबर से आपका लाइव होगा पूरे एक एक घंटे का बड़ा बड़ा क्लास, लेकिन आप दो सौ बच्चे लेके आओगे लाइव में, इससे कम रहेगा तो लाइव नहीं चलेगा। सोलह नवंबर दिवाली बाद दो हज़ार इक्कीस याद रखना। अगर वीडियो को बाद में कभी देख रहे हो तो ठीक है।